जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, कक्षा नौ के जितने भी मेरे प्यारे बच्चे 2025 की वार्षिक परीक्षा देंगे, आप सभी के लिए लेकर के आ चुका हूं मैं इस वीडियो में हिंदी विषय का मॉडल पेपर। जी हां मेरे प्यारे बच्चों, जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा नौ में हैं और 2025 की वार्षिक परीक्षा देंगे, तैयारी कर रहे हैं, आप सभी को हिंदी विषय का मॉडल पेपर जरूर तैयार कर लेना है, क्योंकि इस मॉडल पेपर के जरिए आपको पता चलेगा कि आपकी वार्षिक परीक्षा में पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, प्रश्न किस तरह के पूछे जाएंगे, कौन सा प्रश्न कितने अंक का होगा। साथ ही मैं इस मॉडल पेपर को पूरा सॉल्व भी कराऊंगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, इस मॉडल पेपर को जरूर तैयार कर लेना। सेम ऐसा ही पेपर आएगा आपकी वार्षिक परीक्षा में, पेपर का पैटर्न सेम यही रहेगा और प्रश्न भी इस मॉडल पेपर से आपकी वार्षिक परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। मेरे प्यारे बच्चों, समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा। पेपर का पूर्णांक प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट हैं, तीन घंटे पंद्रह मिनट में से पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए, क्या प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए मिलेंगे। प्रश्न पत्र दो खंड में विभाजित है, खंड आ और खंड बा। खंड आ में यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, खंड आ में बीस अंक के बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं। खंड बा में पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न दिए गए हैं और प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख निर्धारित अंक भी अंकित हैं। कौन सा प्रश्न कितने अंक का है, इसका भी वर्णन किया गया है। मेरे प्यारे बच्चों, खंड आ के इन सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर ध्यान देंगे आप सभी लोग, कुल बीस बहुविकल्पी प्रश्न हैं खंड आ में, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है और इस तरह से आपके पूरे पूरे बीस नंबर पक्के हो जाते हैं यदि आप इन पूरे पूरे बीसों प्रश्नों का आंसर ओ एम आर सीट में सही तरीके से और सही उत्तर भर देते हैं तो। मेरे प्यारे बच्चों, पहला यहाँ पर प्रश्न जो है कई बार वार्षिक परीक्षा में आ चुका है, तो यह प्रश्न आप लोग ध्यान देंगे। यहाँ पर भारतेंदु युग की कालावधि क्या है? कालावधि कहे या समयावधि, आप लोग ध्यान देंगे कई बार प्रश्न में लिखा रहता है कि भारतेंदु युग या किसी युग की समयावधि या समय सीमा क्या है। तो यहाँ पर जो विकल्प दिए गए हैं इन विकल्पों में से सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, खा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ ईस्वी। यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, सन अठारह ईस्वी से सन 1900 ईस्वी के मध्य का समय भारतेंदु युग की समय सीमा के अंतर्गत आता है, यानी भारतेंदु युग की समय सीमा या कालावधि है। मेरे प्यारे बच्चों, हिंदी के यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? दिए गए विकल्पों में से हिंदी प्रदीप के संपादक थे बालकृष्ण भट्ट जी। आप लोग ध्यान देंगे, ओएमआर सीट में विकल्प ए, बी, सी और डी लिखा रहेगा। आपको जो भी विकल्प यानी जो भी विकल्प सही है आपको उसी के अनुसार ओएमआर सीट में गोला काला करना होगा। प्रश्न संख्या तीन है मेरे प्यारे बच्चों, सेठ गोविंद दास द्वारा रचित एकांकी में कुल कितने पात्र हैं? तो सेठ गोविंद दास जी के द्वारा रचित जो एकांकी है उसमें कुल चार पात्र हैं। यहाँ पर पहला विकल्प सही हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या चार वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ब्राह्मण पत्र के संपादक कौन हैं? तो ब्राह्मण पत्र के संपादक कौन हैं? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? प्रताप नारायण मिश्र जी के द्वारा ब्राह्मण पत्र का संपादन किया गया था। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? तो पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई जी की रचना है। यदि प्रश्न आ जाए कि पृथ्वीराज रासो किस युग की रचना है, तो यह रचना मेरे प्यारे बच्चों आदिकाल, जिसे वीरगाथा काल के नाम से भी जाना जाता है। आप लोग ध्यान देंगे, वीरगाथा काल, आदिकाल को वीरगाथा काल भी कहा जाता है और पृथ्वीराज रासो वीरगाथा काल या आदिकाल की रचना है। लिखा किसने है इसको? चंद बरदाई जी ने लिखा है। प्रश्न अगला है, सूर सागर किसकी रचना है? तो सूर सागर मेरे प्यारे बच्चों सूरदास जी की रचना है। और यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, सूर सारावली, सूर सारावली और साहित्य लहरी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, मैं सारी चीज़ें क्लियर करा रहा हूँ, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, अन्यथा महत्वपूर्ण जानकारी छूट सकती है। सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, ये तीनों रचनाएं किसकी हैं? सूरदास जी की हैं। प्रश्न अगला है, हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो दिए गए विकल्पों में से हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है किसको? सरहपा को। यहाँ पर दूसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, सूकर खेत नामक स्थान संबंधित है। तो सूकर खेत दिए गए विकल्पों में से किसके किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, सूकर खेत तुलसीदास जी से संबंधित है। प्रश्न अगला है, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान देंगे, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? दिए गए विकल्पों में से उत्साह किस रस का स्थायी भाव है? वीर रस का स्थायी भाव है। प्रश्न संख्या दस है, तन अनुहरत सुचंदन खोरी, श्यामक गौर मनोहर जोरी, प्रस्तुत काव्य पंक्ति में कौन सा छंद है? तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग ध्यान देंगे, तन अनुहरत सुचंदन खोरी, श्यामक गौर मनोहर जोरी, यह क्या है? यह है चौपाई छंद। क्या है? चौपाई छंद है। और चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, यह भी आप लोग ध्यान रखिएगा। प्रश्न अगला है, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरें, मोती मानुष चून। दी गई पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर इसका क्या उत्तर हो जाएगा? श्लेष अलंकार का प्रसिद्ध उदाहरण है रहीमन पानी राखिए, बिनु पानी सब सून। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न अगला है, अचरज का तत्सम रूप क्या होगा? तो दिए गए विकल्पों में से अचरज का तत्सम रूप हो जाएगा आश्चर्य। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या तेरह है यहाँ पर, पंचवटी में कौन सा समास है? तो पंचवटी में मेरे प्यारे बच्चों कौन सा समास है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको बताया है कि जिस समास का पहला पद संख्यावाची यानी गिनती बताने वाला होता है और दूसरा पद यानी पहला पद और दूसरा पद क्या है, किसी समूह या समाहार का बोध कराए, वहां पर होता है कौन सा समास? द्विगु समास। तो पंचवटी में कौन सा समास है? द्विगु समास है। प्रश्न अगला है, निर्जीव का विलोम क्या होगा? तो निर्जीव का विलोम क्या हो जाएगा? निर्जीव का विलोम हो जाएगा सजीव। प्रश्न अगला है, हे राम मेरे प्राणों से भी अधिक प्रिय हो। प्रस्तुत वाक्य में हे राम के पश्चात यहाँ पर ये जो है ये कौन सा विराम चिन्ह है? तो इसका उत्तर हो जाएगा विस्मय बोधक चिन्ह। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, अम्बुजल तोय आदि क्या कहलाते हैं? तो अम्बुजल तोय ये सभी कहलाते हैं पर्यायवाची शब्द। प्रश्न अगला है, कपीसा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यहाँ पर तीसरा विकल्प सही हो जाएगा, कपि प्लस ईसा। अगला प्रश्न है, वृक्षात में कौन सा कारक है?
तो वृक्षात में मेरे प्यारे बच्चों अपादान कारक है। दिए गए विकल्पों में से पहला विकल्प सही होगा। अगला प्रश्न है, अस्तु किस लकार का रूप है? तो अस्तु मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप ध्यान देंगे लोट लकार का रूप है। प्रश्न संख्या 20 है, वसुधैव में संधि क्या है? तो वसुधैव में मेरे प्यारे बच्चों वृद्धि संधि है। इसके बाद आप देखेंगे खंड बा, जिसके अंतर्गत कुछ इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पर प्रश्न संख्या 21 का है, निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हो दो गद्यांश हैं, आपको किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए तीन प्रश्नों का उत्तर देना होगा, जिसके लिए आपको कुल कितने नंबर, छह नंबर मिलेंगे। तो पहला गद्यांश यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, बात का तत्व समझना हर एक का काम नहीं है और दूसरों की समझ पर आधिपत्य जमाने योग्य बात गढ़ सकना भी ऐसो वैसो का साधन नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों, पहला यह जो गद्यांश है यह लिया गया है बात शीर्षक पाठ से, क्योंकि यहाँ पर पहला प्रश्न है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। अब जब आप संदर्भ लिखोगे तो पाठ का नाम और लेखक का नाम भी आपको लिखना होगा। तो बात शीर्षक पाठ के लेखक कौन हैं? प्रताप नारायण मिश्र जी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रताप नारायण मिश्र जी हैं बात शीर्षक पाठ के लेखक। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, तो जो रेखांकित अंश होगा गद्यांश में उसी की व्याख्या करनी है और एक प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको गद्यांश से ही मिल जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, अथवा में भी गद्यांश है, चलिए मैं बता दूं यह किस पाठ से है, क्योंकि इसमें भी पहला प्रश्न है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो वही हरा भरा मैदान था, वही सुनहरी चांदनी एक निःशब्द संगीत की भांति प्रकृति पर छाई हुई थी, वही मित्र समाज था, वही मनोरंजन के सामान थे, मगर जहां हास्य की ध्वनि थी अब करुण क्रदन और असुर प्रवाह था। मेरे प्यारे बच्चों, यह जो गद्यांश है यह लिया गया है मंत्र शीर्षक कहानी से और इसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद जी। आप लोग ध्यान देंगे, बहुत ही अच्छी कहानी है, इसको आप लोग जरूर पढ़ना, बहुत ही आपको अच्छी लगेगी, आपको कहीं ना कहीं एक बेहतर सीख मिल जाएगी। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर भी तीन प्रश्न हैं, तो चाहे तो आप पहले गद्यांश को सॉल्व करें जो पहला हो, या आप अथवा वाले के प्रश्नों को सॉल्व करें। यहाँ पर प्रश्न अगला है, निम्नलिखित पद्यांश में से किसी एक के नीचे दिए गए तीन प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला पद्यांश है मेरे प्यारे बच्चों, झूठे सुख को सुख कहें मानत हैं मनमोद, जगत चबैना काल का कछु मुख में कछु गोद। मेरे प्यारे बच्चों, इसमें भी पहला प्रश्न है, प्रस्तुत दोहे का संदर्भ लिखिए। तो यह लिया गया है साखी शीर्षक पाठ से, और इस पाठ के लेखक या रचनाकार कौन है? कबीर दास जी। आप अगला मेरे प्यारे बच्चों, अथवा में भी पद्यांश है, प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी जोत बरे दिन राती। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि यह किस पाठ से है और इसके लेखक यानी रचनाकार कौन है। इसके बाद आप देख पा रहे हैं प्रश्न अगला प्रश्न संख्या तेईस का है, निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद अपने शब्दों में कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, चार नंबर का प्रश्न आएगा, किसी एक गद्यांश का आपको संदर्भ लिखना होगा और हिंदी अनुवाद करना होगा। पहला गद्यांश है मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सदाचारः नाम नियम संयमयो पालनम। मेरे प्यारे बच्चों, यह किस पाठ से लिया गया है? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, सदाचारः शीर्षक पाठ से लिया गया है पहला गद्यांश। और अथवा में जो गद्यांश है यहाँ पर रामदासः नारायणपुरी निवसति। मेरे प्यारे बच्चों, यह किस पाठ से है? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, सिद्धि मंत्र। आप लोग ध्यान देंगे, सिद्धि मंत्र शीर्षक पाठ से गद्यांश है। इसके बाद आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, जिसके लिए आपको चार नंबर यहाँ पर मिलेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर पहला जो श्लोक है यानी पद्यांश है, सत्यव्रतम सत्य परम त्रिय सत्यम सत्यस्य योनिम निहतम चा सत्य, यह लिया गया है वंदना शीर्षक पाठ से। और दूसरा अथवा में जो पद्यांश है, बुद्धिमान नीतिमान वाग्मी, तो यह जो है मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह लिया गया है पुरुषोत्तमः। आप लोग ध्यान देंगे, पुरुषोत्तमः रामः, पुरुषोत्तमः रामा शीर्षक पाठ से लिया गया है। प्रश्न अगला है, व्यवहार एकांकी के आधार पर रघुराज सिंह का चरित्र चित्रण कीजिए। तो प्रश्न संख्या चौबीस आएगा पांच नंबर का। अथवा में भी प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, दीपदान एकांकी की कथा संक्षेप में लिखिए, तो किसी एक प्रश्न का आपको उत्तर देना होगा। प्रश्न संख्या 25 का है, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखिए। तो आपको किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखना होगा और उनकी दो रचनाओं के नाम लिखने होंगे, जिसके लिए आपको चार अंक मिलेंगे। महत्वपूर्ण लेखकों का नाम आप देख पा रहे होंगे, पंडित प्रताप नारायण मिश्र और धर्मवीर भारती, मुंशी प्रेमचंद। तो आपको किसी एक का ही जीवन परिचय और उनकी दो रचनाओं के नाम लिखने हैं। प्रश्न यहाँ पर अगला है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखिए। तो यहाँ पर कबीर दास, मैथिली शरण गुप्त और रहीम। किसी एक कवि का जीवन परिचय और उनकी दो रचनाओं के नाम लिखने हैं। चार नंबर का यह प्रश्न है और चार नंबर का यह प्रश्न भी है। अगला प्रश्न है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। दो नंबर का प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों। और प्रश्न अगला है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। चार नंबर का यह प्रश्न है। इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, निम्नलिखित मुहावरे एवं लोकोक्ति में से किसी एक का अर्थ बताते हुए वाक्य प्रयोग कीजिए। दो नंबर का ये प्रश्न है। और यहाँ पर मुहावरे और लोकोक्ति इस प्रकार से हैं, अकल का दुश्मन होना, आंखों पर पर्दा पड़ना, आसमान से गिरा खजूर पर अटका और अपने घर कुत्ता भी शेर होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या उनतीस, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं चार नंबर का प्रश्न है। और यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रश्न संख्या तीस है, अपने प्रधानाचार्य को पत्र आकस्मिक अवकाश हेतु एक प्रार्थना पत्र लिखिए जिसमें दो दिन का अवकाश मांगा गया हो। पाँच नंबर का यह प्रश्न पूछा जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपने देखा 2025 की वार्षिक परीक्षा का मॉडल पेपर सेम इसी पैटर्न पर आएगा, अथवा में भी एक प्रार्थना पत्र से ही संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा, किसी एक प्रश्न का ही आपको उत्तर देना है, पाँच नंबर मिलेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी मित्रों में, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जय हिंद।